अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे चैनल पे वापस से स्वागत है। 1900 डॉलर के आसपास गोल्ड प्राइसेस वापस से चल रहे हैं। कल गोल्ड ने थोड़ा सा ऊपर जाने की कोशिश करी, 1916 के आसपास तक चला गया था। अनफॉर्चुनेटली गोल्ड ने कोशिश ही की, बट उसके बाद ज़्यादा कुछ हुआ नहीं और गोल्ड तकरीबन 1900 डॉलर के भी नीचे के लोज बना चुका है। अट्ठारह सौ निन्यानवे, अट्ठारह सौ अट्ठानवे के लोज बन चुके हैं। एक जो 1900 का साइकोलॉजिकल सपोर्ट था वो मार्केट ने ब्रीच कर चुका है। अब ये देखते हैं कि 1900 डॉलर के नीचे क्या मार्केट सस्टेन कर पाएगा कि नहीं। फ़िलहाल आज जो है ऑस्ट्रेलिया के महंगाई के आंकड़े आए, जिसकी वजह से और मार्केट के अंदर प्रेशर आया। ऑस्ट्रेलिया की जो ईयरली महंगाई है वो 4.9% से बढ़कर 5.2% हो गई है। अगर आप एक मैक्रो इवेंट नोटिस करोगे कि वापस से जो महंगाई है बढ़ने लगी है थोड़ी थोड़ी। हमने यूएस के नंबर्स में भी देखा था कि थोड़ी सी एक सॉफ्टनेस की जगह थोड़ी बढ़ गई थी महंगाई, और यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के नंबर्स में भी वही बात देखने को मिल रही है। अब फ्राइडे को पीसी इंडेक्स है, अब वो देखते हैं कि क्या वो बढ़ गया है, बिकॉज पीसी इंडेक्स ही सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट नंबर्स हैं फेडरल रिजर्व के लिए जब वो अपनी महंगाई का आकलन करते हैं। तो आज एक और डेटा है छः बजे, कोर ड्यूरेबल गुड्स और मंथली ड्यूरेबल गुड्स ऑर्डर्स, ये दोनों इम्पॉर्टेंट डेटा हैं। इम्पॉर्टेंट डेटा का अपडेट आपको टेलीग्राम और Twitter पे दे दूंगा मैं, तो मेक श्योर आप मुझे दोनों जगह फॉलो करते हैं। एक बात और ध्यान रखिएगा, टेलीग्राम पे मेरे नाम से काफ़ी फेक चैनल्स हैं, तो प्लीज़ जेन्युइन वाला ही ज्वाइन कीजिएगा। टेलीग्राम पे सिर्फ मैं डेटा का अपडेट, ब्रेकिंग न्यूज़ का अपडेट और अपने सिग्नल्स का कभी-कभी स्क्रीनशॉट डाल देता हूँ, या फिर जब हम लाइव स्ट्रीम करते हैं तो लिंक डालता हूँ। और किसी चीज़ के लिए मैं अपना Telegram channel यूज़ नहीं करता हूँ। कभी आपने अगर फेक चैनल ज्वाइन कर लिया है तो आपको डिपॉजिट और अकाउंट खोलने के लिए बोलेगा, तो मेक श्योर आपने जेन्युइन वाला ही ज्वाइन किया है, बिकॉज टेलीग्राम पे काफ़ी मेरे नाम से फेक चैनल्स हैं। अभी 1900 डॉलर के आसपास गोल्ड प्राइसेस चल रहे हैं। गोल्ड प्राइसेस का आज का रेजिस्टेंस और आज का सपोर्ट क्या है, चलिए देख लेते हैं। आज का गोल्ड का रेजिस्टेंस है 1912 डॉलर का, 1912 के आसपास का इसका रेजिस्टेंस तो है, सपोर्ट है 1890 डॉलर का। ट्रेंड इसका वीक ही है।
तो रखिएगा ख्याल। चांदी पे आ जाते हैं। चांदी में भी एक अच्छी सेलिंग देखने को मिल रही है। चांदी में एक हाई बना था तेईस दस के आसपास का और अभी बाईस सत्तर के लोज अभी थोड़ी देर पहले बनाए हैं। अभी बाईस अठहत्तर के आसपास, बाईस अस्सी के आसपास फाइनली सेटल होने की सिल्वर कोशिश कर रहा है। अब सिल्वर के अंदर भी एक वीकनेस शुरू हो गई है। पहले सिल्वर ने थोड़ा सा होल्ड करने की कोशिश की थी जब गोल्ड उन्नीस सौ पंद्रह, उन्नीस सौ सत्रह डॉलर के आसपास चल रहा था, बट अब वो कोशिश भी उसकी ज़्यादा कुछ काम नहीं आ रही है। आप देख सकते हो कि सिल्वर ने भी पार्टी ज्वाइन कर ली है और इनफैक्ट सिल्वर ज़्यादा आज माइनस में है, गोल्ड मोर लेस फ्लैट में है। आज का रेजिस्टेंस, आज का सपोर्ट क्या है देख लेते हैं। आज का रेजिस्टेंस है तेईस पाँच का। तेईस पाँच के ऊपर तेईस बीस तक जा सकता है। सपोर्ट है बाईस पैंतालीस का। बाईस पैंतालीस के नीचे बाईस बीस तक जा सकता है। Below twenty two forty five silver can go up to twenty two twenty, above twenty three o five silver can go up to twenty three twenty. Currently silver is in weak zone. फिलहाल सिल्वर वीक जोन में है, तो ख्याल रखिएगा। Let's move on to crude oil. यह है crude oil. <coughs> Crude oil जब यहाँ पे था उन्नीस नब्बे पचास नब्बे चालीस के आसपास चल रहा था, तो कल मैंने आपको Market Commentary में बता दिया था crude oil पॉजिटिव जोन में जा चुका है। उसके बाद से सत्तर अस्सी सेंट के आसपास की इसके अंदर तेज़ी दिखा चुका है। Yesterday in my market commentary I have in intimated you that above 90 50 it has crossed and it has entered in positive zone. Till then it has gained nearly 70 to 80 cents. फिलहाल पॉजिटिव जोन में ही है, जैसा कि कल बता दिया था अपनी Market Commentary में मैंने आपको। वैसे Market Commentary और paid signals की जानकारी के लिए मेरी टीम से आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रखा है। Crude oil का आज का सपोर्ट है नब्बे तीस का, रेजिस्टेंस एट नाइन्टी टू ट्वेंटी। ट्रेंड फिलहाल इसका पॉजिटिव है, तो ख्याल रखिएगा। यूरो पे आ जाते हैं। Let's move on to euro. ये है यूरो के कल के level. These levels are from yesterday's video. Dollar index में कोई भी एक ब्रेक नहीं मिल रहा है। No break in dollar index and you can see market is in extremely extremely bullish zone. अब dollar index के लेवल तो Market Commentary में आपको अभी मिल ही जाएंगे, बट dollar index की वजह से ही पूरी की पूरी मार्केट में सेलर्स की वाहवाही हो रखी है। <laughs> अभी 550 के सपोर्ट के आसपास ही चल रहा है, but support have to be change now.
Resistance at 610 now. फिलहाल यूरो वीक जोन में है because of dollar index. It is extremely weak. Dollar index में थोड़ी सी कंसोलिडेशन शुरू होगी तो शायद थोड़ी रिकवरी हो जाए, अदरवाइज वीक जोन में है। If dollar index consolidate a bit, then we might see a little bit recovery in euro, otherwise it is in weak zone. यह है British pound and these are levels from yesterday's video. आज का सपोर्ट है 2100 का, आज का रेजिस्टेंस है 2320 का। ट्रेंड फिलहाल इसका भी वीक जोन में है। Okay, 2320 will act as resistance now. Above that, if market sustain, then only we might see a little bit relief recovery, otherwise it is in weak zone. Let's move on to cryptos. सबसे पहले bitcoin. These are the levels from yesterday's video. आज का रेजिस्टेंस है 450 का। Support will remain same, trend will remain same. Let's move on to Ethereum, trading around 1591. Support at 1605. Above that it would enter in positive zone and it could even fire till 1700. Support at 1550. फिलहाल आज का जो ट्रेंड है वो फ्लैट जोन में है, तो रखिएगा ख्याल। बाकी पेड सिग्नल्स की जानकारी के लिए मेरी टीम के साथ व्हाट्सएप पे बात कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।